आषाढ़ पितृ Amavasya 29 जून बना दिव्य और दुर्लभ संयोग। आज रात को घर में यहाँ जला दें एक दीपक, पितृदोष बदल जाएगा पितृ आशीर्वाद में मिलेगी सभी कष्टों और संकटों से मुक्ति। दोस्तों, हिंदू धर्म में आषाढ़ Amavasya का विशेष महत्व होता है। इस दिन स्नान दान और पुण्य आदि का खास महत्व बताया जाता है। कहते कि इस दिन पितरों का तर्पण और श्राद्ध करने से पितरों की संतुष्टि मिलती है और उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस दिन पितरों का श्राद्ध तर्पण करने से पितृ प्रसन्न हो जाते हैं। आषाढ़ Amavasya के दिन स्नान दान और धर्म कर्म के कार्यों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बताया गया है। मान्यता है कि इस दिन पितृ तर्पण करने से जीवन में सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है और पितरों का आशीर्वाद मिलता है। सभी कष्टों और संकटों से छुटकारा मिल जाता है। इस दिन भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी का पूजन करने से कष्टों से छुटकारा मिलता है। यह Amavasya पितरों की कृपा प्राप्त करने और पितरों की श्राद्ध तर्पण के लिए विशेष मानी गई है, इसीलिए इसे आषाढ़ पितृ Amavasya भी कहा जाता है। आषाढ़ पितृ Amavasya के दिन आप एक दीपक का प्रयोग जरूर करें। आप रात को इस जगह पर जरूर जला दें तो पितृ आपके ऊपर सदैव अपनी कृपा बरसाए रहते हैं। इस बार आषाढ़ Amavasya 28 जून और 29 जून दोनों ही दिन है। दोनों ही दिन Amavasya का ए, ए, दिन रहे यानी कि रहेगा। इस दिन स्नान दान पूजन श्राद्ध तर्पण आप और उपाय किए जा सकेंगे। आज के दिन गौ माता को भोजन कराने से भी सहस्त्रों गौ दान का तो फल मिलता ही, साथ ही साथ इस दिन आप दीन दुखियों को और गरीबों को दान भी करें। धन संबंधित जो भी आपके यथायोग संभव हो अनाज का दान करें। इस बार आषाढ़ Amavasya पर सर्वार्थ सिद्धियों गौरवमृत सिद्धियों का निर्माण हो रहा है। आज 28 जून को सुबह पाँच बजकर और सैंतालीस मिनट से यह आषाढ़ पितृ Amavasya शुरू होगी और यह 29 जून को सुबह आठ बजकर इक्कीस मिनट पर समाप्त होगी। इस हिसाब से यह दोनों ही दिन 28 और 29 जून दोनों ही दिन यह आषाढ़ पितृ Amavasya रहेगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे खास उपाय के बारे में बताने जा रहे हैं। अगर आप यह उपाय आज आषाढ़ पितृ Amavasya की रात्र को कर लेंगे तो मित्र मित्र दंड पितृदोष भी दूर हो जाएगा, शनि दोषों से राहत मिलेगी, कार्यों में आ रही रुकावटें भी दूर होंगी और पितृ दोष बदल जाएगा। पितृ आशीर्वाद में आपके सारे बिगड़े काम बनने लगेंगे, दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा। माता लक्ष्मी कृपा से धन की हानि होनी बंद हो जाएगी, धन का लाभ होगा। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी कृपा से आपके घर में सुख समृद्धि का वास होगा, धन की कमी दूर हो जाएगी और पितृदोष और शनि दोष ये दोनों ही दूर हो जाएंगे, क्योंकि ये दोनों ही बहुत पीड़ादायक दोष माने जाते हैं। जिन पर पितृदोष और शनि दोष होते हैं उन्हें गंभीर रोग लग जाते हैं, नौकरी में उन्नति नहीं होती, व्यापार में वृद्धि नहीं होती, घर में अशांति का माहौल रहता है।
व्यक्ति कर्ज में डूब जाता है, घर में कोई ना कोई बीमार रहता है या फिर संतान संबंधी कोई ना कोई समस्याएँ रहती है। इस हिसाब से आपको इस Amavasya पर पितरों को प्रसन्न करने के लिए पितरों के निमित्त तर्पण श्राद्ध करने के बाद आज रात को ज़रूर आप यहाँ पर एक दीपक ज़रूर जला दें। इससे क्या होता है कि पितरों की कृपा प्राप्त होती है और मनचाहे वरदान भी मिलते हैं और पितरों की कृपा से आपके घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहती है। पितरों का आशीर्वाद आपके जीवन में मिलता है और जीवन में उन्नति आपके जीवन में सदैव बनी रहती है। आज की इस वीडियो में हम आपको पितरों को प्रसन्न करने के लिए और पितृदोष को पितृ आशीर्वाद में बदलने का शास्त्रों में बताया गया एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को हम सभी अपने घर में बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। इस उपाय को करने से न केवल पितृ प्रसन्न होते हैं, साथ ही पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। पितृदोष पितृ आशीर्वाद में बदल जाता है। इसलिए आप सभी को अपने पितरों को प्रसन्न करने के लिए, पितरों से आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए Amavasya की रात को इस उपाय को अवश्य ही करें। यह उपाय पितरों को प्रसन्न करने के लिए घर के पुरुष, महिला या बच्चे, लड़के, लड़कियाँ भी कर सकते हैं। इस उपाय को करने से सिर्फ खास आपको नियमों का पालन करना है, शुद्धता का विशेष रूप से पवित्रता का ध्यान देना है। फिर स्वच्छ वस्त्र धारण करके ही आप यह उपाय करें और ध्यान रखें, महिलाएँ शुद्धता का विशेष रूप से ध्यान रखें। उपाय करने के लिए आपको क्या करना है, एक दीपक लेना है। इसलिए आप मिट्टी का, आटे का या फिर पीतल का कैसा भी दीपक ले सकते हैं। फिर आप दीपक में एक रुई की बाती लगाएं। इसके बाद आप दीपक में शुद्ध घी भरें और साथ ही अगर नहीं है तो सरसों का तेल भी भर सकते हैं, लेकिन ये आपको रात्र शाम के समय उपाय करना है। दीपक तैयार करने के बाद, सूर्यास्त के बाद आप क्या करें कि रात के समय आपको यह दीपक जलाना है। फिर इस दीपक को आप साफ जगह पर रख दें। आप इस दीपक को अपने मुख्य दरवाजे के पास रख दें। आप चाहें तो दोनों तरफ यानी कि राइट और लेफ्ट दोनों साइड में दीपक रख सकते हैं। इससे पितरों की कृपा प्राप्त होती है, साथ ही घर में सुख समृद्धि प्राप्त होती है। दोस्तों, पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए आपको आज Amavasya की रात को आपको एक दीपक आपको अपने घर के दक्षिण दिशा की ओर, दक्षिण दिशा की ओर रखना है और दीपक का जो लव होगा, उसकी जो उसका मुंह होगा वो दक्षिण दिशा की ओर होना चाहिए। दक्षिण दिशा की ओर जरूर अपने घर के दक्षिण भाग में आप एक दीपक जला के रख दें। दोस्तों, पितरों का जो निवास होता है स्थान, वो दक्षिण दिशा में माना जाता है। इसलिए आप अपने घर में दक्षिण दिशा में ज़रूर आप एक दीपक जरूर जला के रख दें और दीपक जलाते समय आप उसमें थोड़े से यानी कि काले तिल डाल दें और अपनी मनोकामना बोलें। पितरों से आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए मनोकामना ज़रूर बोलें। इस तरह से अगर आप दक्षिण दिशा में, अपने घर के दक्षिण दिशा में यह एक दीपक जला के रखते हैं तो पितरों की कृपा प्राप्त होती प्राप्त होगी। साथ ही साथ आपके घर में जो भी कष्ट होंगे, जो भी परेशानियाँ होंगी, वो सब दूर हो जाएँगी और माता लक्ष्मी कृपा से आपके घर में सुख समृद्धि का वास होगा, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी कृपा से आपके घर में सदैव धन का आगमन होता रहेगा, हर कष्टों से छुटकारा मिलेगा। पितरों की कृपा प्राप्त करने के लिए आप अपने यानी कि दीपक को, जो दीपक आपने जलाया है तो आप अपने छत के, छत में भी रखें, लेकिन दक्षिण दिशा की ओर रखें, ध्यान रखेगा। आप अपने घर के दक्षिण दिशा की ओर अगर दीपक रखते हैं जलाकर तो आपको न केवल पितरों का कृपा प्राप्त होता, बल्कि आपके घर में कई प्रकार के कष्टों से भी छुटकारा मिलता है। साथ ही साथ अपने आँगन पर एक दीपक ज़रूर जला के रख दें घर पे। दोस्तों, एक दीपक आप इस दिन पीपल के वृक्ष के नीचे भी पितरों की कृपा प्राप्त करने के लिए आप जला के रख सकते हैं। दोस्तों, इस दिन आप अपने पूजा स्थान पर भी एक दीपक ज़रूर जलाएँ, लेकिन सबसे खास महत्व बात तो यह कि आप अपने घर में रात्र को दक्षिण दिशा की ओर एक दीपक ज़रूर आप जला के रखें। इससे पितृ बहुत जल्द प्रसन्न होते हैं, पितरों की कृपा प्राप्त होती है और घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहती है। नौकरी, बिज़नेस, व्यापार, किसी भी तरह के कोई भी कष्ट हो, चाहे पितृदोष ही क्यों ना आपकी कुंडली में हो, सभी से छुटकारा मिल जाता है और शनि दोष से भी छुटकारा मिलता है। पितृदोष के साथ साथ आपके जीवन में चली आ रही सभी परेशानियां, सभी बाधाएँ समाप्त हो जाती है और माता लक्ष्मी कृपा सदैव आपके घर में बरसती है। तो दोस्तों, आप अपने घर में Amavasya यानी कि आषाढ़ Amavasya की रात को आपको अपने घर के दक्षिण भाग में एक दीपक जलाना है और मुख्य दरवाजे के पास आपको दो दीपक जलाना है और ये इसमें सरसों का तेल ही आप डालना डालने हैं और सरसों का तेल डाल के आप जलाएं और ऐसा आप इसमें तेल इतना भर दें कि ये रात भर जलता रहे। तो दोस्तों, दीपक का ये प्रयोग जरूर करिएगा आज आषाढ़ Amavasya की रात को और वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी, जय शनिदेव।